हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग। आज की वीडियो में अपन 17 july 2023 का shift 1 का पेपर सॉल्व करेंगे। ठीक है, बिल्कुल ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अच्छा, किसी को अगर ऐसी पीडीएफ चाहिए तो वो कहाँ मिलेगी? ऐप में मिलेगी। ऐप का लिंक डिस्क्रिप्शन में, उसको इंस्टॉल करना है। यहाँ तीन डॉट पे जाना है, फ्री मटेरियल पे जाना है, CGL 2023 इस पर क्लिक करना है। ठीक है, इस फोल्डर में आपको सारी पीडीएफ मिल जाएंगी। ठीक है, 17 july 9 से 10 बजे के बीच में पेपर हुआ था, उसका कुछ सॉल्यूशन है। पहला क्वेश्चन है अपने सामने, देखो यहाँ डिवाइड दिख रहा है, ये ब्रैकेट दिख रहा है, तो पहले इस ब्रैकेट को ही सॉल्व करेंगे। क्या आ जाएगा, ग्यारह नंबर निन्यानवे, इक्यासी बटे निन्यानवे। ठीक है, और मल्टीप्लाई क्या, मल्टीप्लाई है एक सौ इक्कीस, इसको काटना। आप बोलो सर देखो 9 से ये कट जाएगा 9 बार में, 9 से ये 11 बार में, 9 से ये 9 बार में, 11 से ये 11 बार में, तो क्या आ गया ग्यारह नंबर निन्यानवे। ठीक है, ये क्या है एक सौ चवालीस बटे वन नाइन्टी एट और मल्टीप्लाई बाय नाइन इंटू इलेवन। ठीक है, बिल्कुल ठीक है। 9 से इसको काटो, नौ दूनी अठारह, नौ दूनी अठारह, ग्यारह दूनी बाईस, और 2 से ये कट जाएगा, दो सत्ते चौदह, दो दूनी चार। ठीक है, बिल्कुल ठीक है। Seventy two multiply by two point five, बाकी सब हो गया, बिल्कुल ठीक है। इसको मल्टीप्लाई कर लो तो देखो बहत्तर दूनी एक सौ चवालीस, और या फिर ऐसे देखो पच्चीस दूनी पचास की जीरो हासिल की आएगी पाँच, पच्चीस छिक्का डेढ़ सौ, पच्चीस सत्ते एक सौ पचहत्तर और पाँच एक सौ अस्सी, और एक डिजिट के बाद पॉइंट, एक डिजिट के बाद पॉइंट मतलब एक सौ अस्सी आंसर हो जाएगा। ठीक है, बिल्कुल ठीक है। आगे देखते हैं क्या बोल रहा है। एक परिवार में तीन सदस्य हैं, पिता माता की औसत आयु, पिता की और माता की मतलब फादर की और मदर की एवरेज एज कितनी है, चालीस साल है। पिता माता और पुत्री डॉटर, इनकी एवरेज एज है कितनी, तीस साल। अब क्या करना है अपन को, डॉटर की एवरेज एज पूछिए, डॉटर की एज पूछिए, कैसे निकालेंगे, डेविएशन लगा लेंगे, बड़ा सिंपल है। यहाँ से देखो ये कितना ज़्यादा है, दस ज़्यादा है। कितने लोग हैं, दो लोग हैं, दो है तो दो से मल्टीप्लाई कर देंगे। यहाँ से आ रहा है प्लस बीस का डेविएशन, यहाँ से आना चाहिए माइनस बीस का डेविएशन, क्योंकि ओवरऑल डेविएशन क्या चाहिए, जीरो। प्लस बीस माइनस बीस करेंगे क्या आ जाएगा जीरो, तो तीस, ये तीस, ठीक है, इसमें से बीस माइनस कर दो, डॉटर की एज आ जाएगी कितनी आ गई, दस साल। ठीक है, बिल्कुल ठीक है। आगे देखते हैं एक दुकानदार ने एक वस्तु को पंद्रह परसेंट लाभ पर बेचता है, ऐसे बाट का उपयोग करता है जो बीस परसेंट कम है, उसका वास्तविक प्रतिशत लाभ बताइए। देखो एक शॉपकीपर क्या करता है, एक आइटम को पंद्रह परसेंट प्रॉफिट पे बेचता है और वेट भी यूज़ करता है जो बीस परसेंट कम है। बीस परसेंट और पंद्रह परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू तीन बटे बीस, पंद्रह परसेंट और बीस परसेंट का मतलब एक बटे पाँच। ठीक है, बिल्कुल ठीक है। मतलब बीस रुपये का सामान सत्रह का सामान कितने में बेच रहा है, बीस में बेच रहा है। ठीक है, नहीं प्रॉफिट लिखा है ना, ये प्रॉफिट है, प्रॉफिट तो प्लस आएगा। मतलब बीस का सामान कितने में बेच रहा है, तेईस में बेच रहा है, और बीस परसेंट कम वेट का यूज़ कर रहा है, मतलब चार का सामान कितने में बेच रहा है, पाँच में बेच रहा है। इस साइड लिखते हैं अपन कम वाली वैल्यू, इस साइड लिखते हैं ज़्यादा वाली वैल्यू। ठीक है, बिल्कुल ठीक है। कुछ कट रहा है क्या? बिल्कुल कट रहा है। पाँच से ये कट जाएगा, पाँच चौको बीस, चार चौको सोलह, सोलह रुपये का सामान कितने में बिक रहा है, तेईस में। कितना ज़्यादा? आप बोलो सर चार और तीन सात ज़्यादा, मतलब सात बटे सोलह की वैल्यू निकालनी क्या होगी। देखो एक बटे सोलह याद है किसी को? आप बोलो सर एक बटे सोलह होता है six point two five percent, तो सात बटे सोलह इसका सात गुना छः सत्ते बयालीस और पाँच सत पच्चीस छिक्का डेढ़ सौ पच्चीस सत्ते एक सौ पचहत्तर, मतलब तिरतालीस पॉइंट दो, तिरतालीस पॉइंट सात पाँच। ठीक है, ये आंसर आ गया, बिल्कुल ठीक है। आगे देखो क्या बोल रहा है, वह छोटी से छोटी संख्या ज्ञात कीजिए जिसे घटाने पर इसमें से घटाना है। प्राप्त संख्या क्या होनी चाहिए, आठ से डिविजिबल होनी चाहिए। आठ से डिविजिबिलिटी रूल क्या कहता है कि लास्ट के तीन डिजिट क्या होनी चाहिए, आठ से कटने चाहिए। तीन सौ छब्बीस को आठ से काट के देखो, आप बोलो सर देखो आठ सौ को बत्तीस, यहाँ अगर जीरो होता तो ये पूरा पूरा डिवाइड हो जाता, यहाँ अगर जीरो होता तो पूरा पूरा डिवाइड होता, मतलब इसमें से अगर छः माइनस कर दें तो जीरो बन जाएगा। ये आंसर आ गया, कोई दिक्कत नहीं है दिक्कत। आगे देखते हैं क्या बोल रहा है, सिंप्लीफाई करना है इस फॉलोइंग एक्सप्रेशन को। ये क्या दिया आप बोलोगे सर ये दिया ए प्लस बी का होल स्क्वायर, ये दिया ए माइनस बी का होल स्क्वायर। फॉर्मूला लिख देता हूँ मैं, याद ना हो किसी को तो ए प्लस बी का whole square plus A minus B का होल स्क्वायर क्या होता है, आप बोलो सर देखो यहाँ से आएगा A square plus B square plus two A B, यहाँ से क्या आएगा A square plus B square minus two A B plus two A B minus two A B plus two A B minus two A B, क्या हो जाएगा, कट जाएगा, तो बचेगा कितना, twice of A square plus B square. याद होना चाहिए ये, अगर याद नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं, याद कर लेना। ए प्लस बी का whole square minus A minus B का होल स्क्वायर, ये क्या आता है, आप बोलो सर ये आता है फोर ए बी। कैसे आता है, A square plus B square plus two A B, A square plus B square minus two A B, लेकिन यहाँ माइनस लगा है बाहर तो साइन चेंज हो जाएंगे, मतलब minus A square minus B square plus two A B. यहाँ प्लस का ए स्क्वायर था, माइनस का ए स्क्वायर कट जाएगा, प्लस का बी स्क्वायर था, माइनस का बी स्क्वायर कट जाएगा, सिर्फ क्या बचेगा, यहाँ का प्लस का टू ए बी और यहाँ भी प्लस का two A B, four A B answer आ जाएगा। अभी क्या चाहिए अपन को, अभी ये आंसर हो जाएगा, क्यों, टू थ्री एक्स का स्क्वायर नाइन एक्स स्क्वायर, पाँच का स्क्वायर पच्चीस और एक टू, ये आंसर आ गया। ठीक है, आगे देखो, त्रिज्या के बराबर ऊंचाई पाँच सेंटीमीटर तिर्यक ऊंचाई वाले शंकु का आयतन ज्ञात कीजिए। वॉल्यूम ऑफ कोन निकालना है जिसकी हाइट किसके बराबर है, रेडियस के बराबर, स्लांट हाइट दी है पाँच सेंटीमीटर। देखो ये होती है कोन, कोन में एक ट्रायंगल बनता है, क्या देखा है आपने? आप बोलोगे सर देखा तो है, कहाँ बनता है एक बार बता दो। ये हाइट, ये रेडियस और ये क्या है, ये स्लांट हाइट है, तो ये बन गया एक ट्रायंगल। स्लांट हाइट दे रखी पाँच, ये भी रेडियस है, ये भी रेडियस है, हाइट क्या बोल रखा है, रेडियस के बराबर है, तो इसमें पाइथागोरस थ्योरम लगा लो, क्या आ जाएगा टू आर स्क्वायर बराबर पाँच का स्क्वायर पच्चीस, आर स्क्वायर की वैल्यू क्या आ गई पच्चीस बटे दो और आर की वैल्यू क्या आ गई पाँच बटे रूट दो। ठीक है, अरे पाइथागोरस थ्योरम लगा ली यार, R square plus R square बराबर पाँच का स्क्वायर। अब जो पूछा है वो निकाल लो, क्या पूछा है, वॉल्यूम ऑफ कोन क्या होता है, one by three pi R square पच्चीस बटे दो, एच की जगह भी आर लिखना है तो पाँच बटे रूट दो, क्या आ गया पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस पाई दो दूनी चार रूट दो, आंसर बताओ कौन से ऑप्शन में, दो दूनी चार रूट दो, एक सौ पच्चीस पाई, अच्छा ये sorry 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 one by three आता है ना, छः रूट दो, वही मैं कहूँ गलत क्यों हो रहा है, छः रूट दो आएगा। वॉल्यूम ऑफ कॉन में क्या आता है, one by three pi R square H. ठीक है, आगे देखो, एक पुलिसकर्मी ने 300 मीटर से एक चोर को देखा, चोर भागने लगा, पुलिसकर्मी उसका पीछा कर रहा था, चोर और पुलिस क्रमशः 8 किलोमीटर और 9 किलोमीटर की चाल से भागे। तीन मिनट के बाद उसके बीच की दूरी कितनी है? Policeman notice a thief from 300 metre 300 metre, the thief started running, the policeman was chasing him, the thief and the policeman ran at a speed of 8 kilometre per hour and 9 kilometre per hour. What was the distance between them after 3 minute? देखो डिस्टेंस निकालना है, सिंपल सा फॉर्मूला है, speed equals to distance upon time. आप बोलोगे हाँ सर बिल्कुल ठीक है, ये फॉर्मूला है, speed equals to distance upon time.
यही फॉर्मूला लगता है। अब अपन को निकालना क्या है, पहले बोलोगे सर आपसे पूछा है डिस्टेंस, डिस्टेंस पूछा है तो कैसे आएगा, स्पीड इंटू टाइम। स्पीड कौन सी आएगी, आप बोलोगे सर देखो अपन से पूछा क्या, what was the distance between them, उनके बीच का डिस्टेंस क्या आएगा। उनके बीच का डिस्टेंस मतलब रिलेटिव डिस्टेंस की बात हो रही, तो स्पीड क्या होगी, स्पीड भी रिलेटिव होगी, स्पीड भी क्या होगी, रिलेटिव होगी। रिलेटिव स्पीड मतलब नौ माइनस आठ एक। टाइम कौन से आएगा, ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है। टाइम कौन सा आएगा, कोई बता पाएगा टाइम कौन सा आएगा? आप बोलोगे सर टाइम वो आना चाहिए, देखो ये तीन मिनट आएगा क्या? आप बोलोगे हाँ सर तीन मिनट आएगा, उनके बीच का डिस्टेंस कितना बचेगा तीन मिनट बाद बताना है। तो यही तो पूछा अपन से तीन सौ मीटर में से कितना बचेगा, टाइम क्या आ जाएगा तीन मिनट। तीन मिनट का मतलब ये किलोमीटर पर आवर में, इसको भी किलोमीटर, इसको भी आवर में बदल लो, ठीक है। तीन से काटेंगे कितनी बार में कट जाएगा, वन बाय ट्वेंटी। डिस्टेंस आ गया वन बाय ट्वेंटी किलोमीटर में। मीटर में बदलेंगे क्या आ जाएगा, आप बोलो सर मीटर में बदलना है, एक हज़ार से मल्टीप्लाई कर दो, मीटर जीरो से जीरो कट जाएगा, ये कट जाएगा कितनी बार में, पचास बार में। ये डिस्टेंस कौन सा डिस्टेंस आ गया, आप बोलो सर इनने पचास मीटर डिस्टेंस कवर कर लिया होगा। पचास अगर कवर कर लिया तो बचा क्या, पचास अगर कवर कर लिया तो बचा क्या, कोई बता सकता है? आप बोलो सर तीन सौ था, पचास कवर कर लिया, बचा क्या ढाई सौ मीटर। थ्री हंड्रेड था, फिफ्टी चल चुके हैं, बचा कितना, पचास, टू फिफ्टी, ठीक है, बिल्कुल ठीक। आगे देखते हैं, sine t plus cos t दिया है अपन को चार बटे पाँच, sine t into cos t दिया है। पहले तो ये बताओ ये कौन से टॉपिक का क्वेश्चन है। सबसे पहला क्वेश्चन ये है कि ये क्वेश्चन किस टॉपिक का है। जो लोग ट्रिग्नोमेट्री बोल रहे हैं वो बिल्कुल गलत है, ये ट्रिग्नोमेट्री का क्वेश्चन है ही नहीं। ये क्वेश्चन किस चीज़ का है, अलजेब्रा का क्वेश्चन है। कैसे है अभी बताता हूँ। मान लो आपको दिया हो ए प्लस बी बराबर के, आपसे पूछा हो ए बी बताओ, कैसे निकालोगे? आप बोलोगे सर बड़ा सिंपल है, इसका स्क्वायर कर देंगे, यहाँ से आ जाएगा A square plus B square plus two A B. अब एक और कहीं से हिंट मिल जाए A square plus B square की वैल्यू टू ए बी, यहाँ पे आ जाएगा ए बी, ए बी यहाँ से निकाल सकते हैं। आया दिमाग में कुछ? आप बोलो सर बिल्कुल ठीक है, अगर ए की जगह साइन स्क्वायर है, बी की जगह कॉस स्क्वायर है, तो sine square plus cos square तो वन होता है। अब तो क्वेश्चन खत्म हो गया, इसका क्या करना है, सिर्फ स्क्वायर। इसका स्क्वायर जैसे ही करेंगे क्या आएगा, sine square plus cos square plus two sine cos बराबर चार का स्क्वायर सोलह बटे पच्चीस। और sine square plus cos square क्या हो जाता है, वन। तो साइन कॉस की वैल्यू क्या आ जाएगी, सोलह बटे पच्चीस माइनस वन और डिवाइड बाय टू, तो ये क्या आ जाएगा, पच्चीस में सोलह माइनस करेंगे, माइनस नौ बटे पचास, एस सी आ गया। और यही पूछा था अपन से, माइनस नौ बटे पचास, ठीक है। बताओ कोई समस्या? कोई समस्या नहीं है। आगे देखो ये क्वेश्चन क्या है, आप बोलोगे सर इसमें तो कुछ नहीं है, प्लस माइनस प्लस माइनस का ध्यान रखते हुए ब्रैकेट ओपन करते जाना है। तो यहाँ से शुरू करते हैं। सबसे पहले क्या, माइनस वाई प्लस एक्स, ये ब्रैकेट है, ब्रैकेट के बाहर माइनस है, ये minus x plus y plus y minus का टू वाई, फिर माइनस है और टू एक्स प्लस वाई, ये पूरा एज इट इज लिख लिया। Y plus two x minus bracket, अच्छा यहाँ पे एक और चीज़ है, y minus y minus x plus y minus x plus y plus y minus का टू वाई एज इट इज़ है, बिल्कुल ठीक। अब एक एक ब्रैकेट ओपन करते जाओ, जैसे इसको ओपन करेंगे तो ये माइनस बन जाएगा, ये प्लस बन जाएगा, ये माइनस, ठीक है। इस ब्रैकेट को ओपन करेंगे ये दोनों माइनस बन जाएंगे, ये ब्रैकेट ख़त्म आ गया। अब इस ब्रैकेट को ओपन करेंगे, इसके या कुछ कट रहा हो तो यहाँ काट लो पहले, तो कुछ कट रहा है क्या, आप बोलो सर देखो ये प्लस का वाई, ये माइनस का वाई, ये प्लस का एक्स, ये माइनस का एक्स, ये प्लस का वाई, ये माइनस का वाई, सिर्फ क्या बचा, माइनस वाई बचा। ब्रैकेट के बाहर माइनस है तो ये हो जाएगा प्लस का वाई, माइनस का टू वाई और वाई प्लस टू एक्स, ठीक है, बिल्कुल ठीक है। तो ये देखो y by two y minus two y, answer क्या आ गया, टू एक्स आ गया, ठीक है। बताओ कोई दिक्कत है? सिर्फ ध्यान रखना है प्लस माइनस का, ब्रैकेट ओपन करना है, सॉल्व कर देना। ये देखो क्वेश्चन नंबर दस क्या बोल रहा है, ए बी और सी अकेले अकेले कार्य करते हैं तो सोलह, चौबीस और छत्तीस दिनों में काम पूरा कर लेते हैं। A B working alone can complete a job in sixteen, twenty four and thirty six days, ठीक है, बिल्कुल ठीक है। आगे वो क्या बोल रहा है, how many days they can complete the job in if they do do it together. यदि वे एक साथ काम करते हैं तो वे कितने दिनों में काम पूरा कर लेंगे। पहले एलसीएम निकालो, आठ दूनी सोलह, आठ तीन चौबीस होता है और नौ चौको छत्तीस होता है, तो नौ चौको छत्तीस, ठीक है, बिल्कुल ठीक है। अब आठ दूनी सोलह बचेगा नौ, इसकी एफिशिएंसी आ गई। आठ तीन चौबीस बचेगा छः, इसकी एफिशिएंसी आ गई। तीन तर का नौ चौको छत्तीस, यहाँ से एक दो बचेगा, दो दूनी चार, इसकी एफिशिएंसी आ गई।
ठीक है, बिल्कुल ठीक है। टोटल काम करना है इन तीनों को मिलकर जाना जोड़ना इनकी एफिशिएंसी क्या आ रही है। आप बोलोगे सर देखो नौ और छः पंद्रह और चार उन्नीस, डिवाइड बाय उन्नीस करना है, डिवाइड बाय उन्नीस ऑप्शन में भी दिख रहा है, मतलब सही कर रहा है। ये कितना बन गया, आठ दूनी सोलह, तीन तिरका नौ, सोलह नब्बे एक सौ चवालीस बटे उन्नीस, उन्नीस से काटना है इसको, उन्नीस नौ सत्तर तिरसठ, उन्नीस सत्तर एक सौ तैंतीस, बचेगा ग्यारह बटे उन्नीस आंसर। ठीक है, बताओ कोई समस्या है इसमें किसी को? नहीं है। आगे देखते हैं। एक व्यक्ति ने तीन साल के लिए पाँच सौ रुपये, पाँच साल के लिए छः सौ पचास रुपये और सात साल के लिए बारह सौ पचास रुपये जमा किए। सोलह सौ बीस रुपये का साधारण ब्याज प्राप्त हुआ। वार्षिक ब्याज की दर बताना है। देखो सिंपल इंटरेस्ट का सिंपल सा फॉर्मूला क्या रहता है, P R T by hundred. ठीक है, आप बोलो सर बिल्कुल ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। बटे हंड्रेड आ रहा मतलब ये जीरो, ये जीरो, ये जीरो कट जाएगी, ये बन जाएगा सिक्स पॉइंट फाइव, ये बन जाएगा क्या ट्वेल्व पॉइंट फाइव, बटे हंड्रेड आ रहा है सब में, ये सिक्स पॉइंट फाइव, ये पाँच। आर से मल्टीप्लाई होगा, आर अपन को पता नहीं, टाइम सबका पता है, इसमें तीन है, तीन से मल्टीप्लाई होगा, ये बन जाएगा पंद्रह आर। यहाँ पे कितना टाइम है, पाँच साल है, तो ये कितना बन जाएगा पचम पच्चीस और पाँच छक्का तीस, मतलब बत्तीस पॉइंट पाँच आर. बारह पॉइंट पाँच में सात से मल्टीप्लाई करना, बारह सत्ते चौरासी और पाँच सत्ते पैंतीस, चौरासी और तीन सतासी पॉइंट पाँच। जिसको ऐसे समझ में नहीं आ रहा वो क्या करेगा, वो बड़ा सिंपल तरीका P R T by hundred, R को आर रखना है, यहाँ पे पी रखना है जो पी दिया ये, यहाँ पे टाइम रखना है टी बटे हंड्रेड, ऐसे तीनों केस बनाने और इसको इक्वल टू इंटरेस्ट कर देना जो ये दिया है। ठीक है, बेसिक तरीका। उसको भी आप सॉल्व करोगे तो जो यहाँ से सॉल्व करने पे आएगा, तीनों को प्लस करने पे वही आएगा। पाँच और पाँच दस की जीरो आर है ही, पाँच दो सात और सात चौदह और एक पंद्रह, तीन दो पाँच और आठ तेरह, एक सौ पैंतीस आर. उसको भी सॉल्व करोगे आप एक सौ पैंतीस आर ही आएगा। ये मैंने थोड़ा शॉर्टकट में बता दिया आपको। कितना आया है, सोलह सौ बीस रुपये दी है वैल्यू। एक सौ पैंतीस आर की वैल्यू कितनी दी है, सोलह सौ बीस रुपये। पाँच से काट लो इसको, पाँच दूनी दस, पाँच सत्ते पैंतीस, पाँच तीय पंद्रह, पाँच दूनी दस, पाँच चौको बीस, तीन सौ चौबीस का मतलब अठारह इंटू अठारह, नौ तीय सत्ताईस, नौ दूनी अठारह, तीन छः अठारह, छः दूनी बारह, आंसर आ गया। आर की वैल्यू क्या आ गई, बारह। कोई समस्या इसमें?
नहीं है तो आगे बढ़ जाओ। आगे देखो क्या बोल रहा है, रक्षित, अजय और सतीश एक नगर निगम के सफाई कर्मचारी हैं। रक्षित, अजय और सतीश क्या है, सैनिटेशन वर्कर हैं in the municipal corporation. Rakshit alone takes twenty hour to clean a drain while Ajay takes twelve hours to come to when working alone to do same. All three together take only five hours to clean the drain. How many hours can Satish complete work alone? देखो बड़ा सिंपल सी चीज़ है, रक्षित अकेले काम कर लेता है, अजय अकेले काम कर लेता है, लेकिन रक्षित, अजय और सतीश तीनों मिलकर काम कितनी देर में करते हैं, ये तीनों चीज़ गिवन है। अपन से पूछा है सतीश अकेले कितनी देर में कर लेगा, मतलब सतीश की एफिशिएंसी निकालना अपना पहला टारगेट। क्या दिया है, ये बीस घंटे में कर लेगा, ये बारह घंटे में कर लेगा और ये पाँच घंटे में। एलसीएम देखना, पाँच चौको बीस और चार तिया बारह, सॉरी ये आएगा बीस इधर, ये बारह इधर और ये पाँच इधर, ठीक है। ये इतने दिनों में कार्य कर लेते हैं। ये एफिशिएंसी थोड़ी है, एफिशिएंसी तो आप निकालेंगे पाँच चौको बीस, इसकी एफिशिएंसी तीन आ गई, चार तिया बारह, इसकी एफिशिएंसी पाँच आ गई और चार तिया बारह, इनकी एफिशिएंसी बारह आ गई, ठीक है। रक्षित की कितनी है आप बोलो सर तीन है, रक्षित की कितनी है तीन है, अक्षय की, अक्षय नहीं अजय की कितनी है पाँच है, और सतीश की आप बोलो सर देखो तीन और पाँच इटकी इन दोनों की मिलके हो गई आठ, तीनों की मिलके है बारह, तो इसकी कितनी आ जाएगी आठ चार बारह, चार आ गई। सतीश की एफिशिएंसी पता चल गई चार, चार से ये कट जाएगा, कितने दिन में कर लेंगे पंद्रह दिन में। आंसर बताओ, कोई समस्या है इसमें, कोई दिक्कत है क्या? इसकी एफिशिएंसी तीन है, इसकी पाँच है, तो सतीश की कितनी आ जाएगी जब तीनों की मिलकर बारह है, एक की पता है, दूसरे की पता है, तीसरे की नहीं निकाल सकते क्या? बिल्कुल निकाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आगे देखो, दो समरूप त्रिभुज दिए, समरूप सिमिलर है ट्रायंगल, इनके परिमापों क्रमशः परिमाप है तो इनका रेशो निकालो। सबसे पहले चार से कट जाएगा, चार तीन बारह, चार धाम के चालीस, ये क्या आ गया इनके पेरीमीटर का रेशो आ गया, पेरीमीटर का रेशो आ गया। अपन को दिया डी ए बी पूछा है, डी के करस्पॉन्डिंग साइड ए बी है, बिल्कुल ठीक है। डी कहाँ से आएगा आप बोलो सर सेकंड ट्रायंगल, तीन की वैल्यू दिए छः, कितने गुना दो गुना, दस की वैल्यू क्या आ जाएगी बीस, दो गुना। बताओ इसमें कोई समस्या? कोई समस्या नहीं है। आगे देखो 693 मीटर एक वृत्ताकार पथ है, सुजाता और अंजलि समान बिंदु से लेकिन विपरीत दिशाओं में क्रमशः 2.85 किलोमीटर एंड 1.5 मीटर पर सेकंड की चाल से चलती है। ये ध्यान देने वाली बात है, इसमें किलोमीटर पर आवर में दिया है, इसमें मीटर पर सेकंड में। वे पहली बार कब मिलेंगे? तो पहली बार मिलने का फंडा क्या रहता है आप बोलो सर ये डिस्टेंस है, सिंपल सा formula, speed equals to distance upon time. पहली बार कब मिलेंगे मतलब टाइम पूछा है तो डिस्टेंस अपॉन स्पीड आ जाएगा। डिस्टेंस कौन सा लेना है, ये डिस्टेंस लेते हैं सिक्स नाइन्टी थ्री। टाइम क्या आएगा, स्पीड क्या आएगी, दोनों की रिलेटिव स्पीड। अब भैया रिलेटिव स्पीड निकालना है तो दोनों एक ही यूनिट में होनी चाहिए। ये मीटर में, टाइम पूछा है मिनट में, ये मीटर पर सेकंड में, इसको भी पहले मीटर पर सेकंड में बदलूँ। 2.85 को मीटर पर सेकंड में बदलेंगे मतलब पाँच बटे अठारह से मल्टीप्लाई कर देंगे। पाँच बटे अठारह से मल्टीप्लाई करने का मतलब कितने, तीन से कट जाएगा, तीन नाम सत्ताईस, तीन पाँच है पंद्रह, पॉइंट नाइन फाइव तीन अठारह, तो ये आ जाएगा कितना, zero point nine five multiply by five by six. और मल्टीप्लाई करना है कर लो, पचम पच्चीस, पाँच नाम पैंतालीस और दो सैंतालीस, four point seven five divide by छः, ठीक है। और ये है वन पॉइंट फाइव, छः से और काट ही लें क्या, पूरा सॉल्व ही कर लेते हैं, बटे सौ, कितने से कट रहा है, ये इसको ऐसे ही रहने दो, four point seven five divide by छः। अपन को क्या चाहिए, दोनों का डिफरेंस ही चाहिए, one point five minus four point seven five divide by छः, छः से मल्टीप्लाई करेंगे पंद्रह छिक्के नब्बे मतलब नौ, नौ में से four point seven five minus करना है डिवाइड बाय छः। रिलेटिव। अच्छा एक और चीज़ यहाँ पे ये ध्यान देने वाली बात है कि विपरीत दिशाओं में चल रहा है, और विपरीत दिशाओं में जब भी चलते हैं रिलेटिव स्पीड क्या हो जाती है, जुड़ जाती है। अगर सेम डायरेक्शन में चल रहे होते तो डिफरेंस लेते, लेकिन सेम डायरेक्शन में नहीं चल रहे, अपोजिट डायरेक्शन में चल रहे हैं, दोनों जुड़ जाएंगे। कितना हो जाएगा, नौ और चार तेरह पॉइंट सेवन पाँच डिवाइड बाय छः, ये पहुँच जाएगा मल्टीप्लाई, ठीक है। ये क्या आ गया, टाइम आ गया, वो भी सेकंड में, लेकिन अपन को आंसर चाहिए किसका, मिनट का। मिनट का चाहिए तो सेकंड को मिनट में बदलने के लिए क्या करेंगे, सेकंड को मिनट में बदलना है तो क्या करेंगे, आप बोलोगे सर एक बटे साठ से मल्टीप्लाई कर दो या साठ से डिवाइड कर दो, दोनों तरीके से बोल सकते हो। अब इसको सॉल्व कर लो, छः से ये कट जाएगा कितनी बार में, दस बार में। यहाँ से पॉइंट हटाएंगे, ऊपर एक जीरो आएगी, दो जीरो आएंगी, एक जीरो से एक जीरो कट जाएगी, ठीक है। ये छः तीन नौ, नौ से कटेगा, ये कट रहा है क्या, सात तीन दस, पाँच और एक छः, सोलह, नौ से तो नहीं कट रहा, ग्यारह से कट जाएगा, ग्यारह एकम ग्यारह बचेगा दो, ग्यारह दूनी बाईस बचेगा पाँच, ग्यारह पंजे पचपन, ग्यारह से इसको काटो, ग्यारह छक्के छियासठ, ग्यारह तीन तैंतीस, पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस, मतलब पाँच पंजे एक सौ पच्चीस, पाँच दूनी दस, ठीक है, बिल्कुल ठीक है। तिरसठ दूनी, तिरसठ दूनी नहीं, एक काम करो पच्चीस चौको सौ बनाओ, इस चार से मल्टीप्लाई डिवाइड कर दिया अपन ने। चार से मल्टीप्लाई डिवाइड करने से फ़ायदा क्या हुआ, नीचे बन गया सौ, ऊपर बन गया तिरसठ इंटू आठ, क्योंकि पच्चीस से डिवाइड करने से आसान पड़ता है कि आप चार से मल्टीप्लाई कर लो, इनको मल्टीप्लाई कर लो, आठ तीन चौबीस, आठ सिंह अड़तालीस और दो पचास, और दो डिजिट के बाद पॉइंट, पाँच पॉइंट जीरो चार मिनट आंसर आ गया। ठीक है, थोड़ा सा कैलकुलेटिव है, आपको ध्यान रखना है कि कहाँ किस यूनिट का काम हो रहा है, क्योंकि इसमें देखो यूनिट किलोमीटर में भी आ गई, kilometre per hour, metre per second में भी दे रखा है और मिनट में भी पूछा है। ध्यान रखना पड़ेगा कब आप किसको किस में कन्वर्ट करोगे। ठीक है, बाकी क्वेश्चन ज़्यादा टफ नहीं। आगे देखते हैं, गलत सूत्र बताना है, इनकरेक्ट फॉर्मूला बताना है। आप बोलो sir sec square theta minus tan square theta बिल्कुल सही है, sine square theta plus cos square theta बराबर वन बिल्कुल सही है, cosec square theta minus cot square theta बराबर वन बिल्कुल सही है। ये चीज़ देखिए क्या आप बोलो सर बिल्कुल नहीं देखिए, ये गलत है, गलत है मतलब ये अपना राइट आंसर हुआ। ठीक है, आगे देखते हैं। पंद्रह पुरुष और पच्चीस महिलाएं एक कार को नाइन पॉइंट सिक्स दिन में करती हैं। Fifteen man and twenty five women, and का मतलब क्या होता है प्लस, किसी काम को नाइन पॉइंट सिक्स दिन में पूरा करती हैं और सिक्सटीन वुमेन, सिक्सटीन वुमेन कितने दिन में कर सकती हैं, सत्ताईस दिन में कर सकती हैं। अपन से पूछा क्या है सिक्सटीन मैन कितने दिन में काम करेंगे, ये पूछा है, तो बिल्कुल बताएंगे, कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ देखो सोलह छक्के छियानवे पॉइंट छः आएगा, पॉइंट छः बटे दस लिख लो, कोई दिक्कत नहीं है। तीन से ये कट जाएगा, तीन नाम सत्ताईस, तीन दूनी छः, दो से ये कट जाएगा पाँच बार में। ये पाँच का इधर मल्टीप्लाई होगा, क्या आ जाएगा नौ पंजे पैंतालीस वुमेन। ठीक है, यहाँ कुछ बचा कुछ नहीं बचा, कुछ नहीं बचा, तो ये आ जाएगा कितना पच्चीस वुमेन पैंतालीस में से माइनस हो जाएंगी, कितनी बचेंगी पच्चीस पैंतालीस में से माइनस हो जाएंगी बीस बचेंगी। ये पंद्रह है, काटो कितने से कट रहा है आप बोलो सर पाँच से कट जाएगा, पाँच तीन पंद्रह, पाँच चौको बीस। एम अपॉन डब्ल्यू क्या आ गया चार बटे तीन। क्वेश्चन खत्म हो गया। अब क्या है, अब इन दोनों को इक्वेट कर दो। यहाँ डब्ल्यू की जगह क्या रखना है तीन, एम की जगह क्या रखना है चार, कर लो सॉल्व।
सोलह से सोलह कट जाएगा, चार कट रहा है क्या, डब्लू की जगह तीन रखना है, एम की जगह चार रखना है, नहीं कट रहा, नहीं कट रहा तो कोई दिक्कत नहीं। सत्ताईस तिया इक्यासी बटे चार, डी आ गया, इक्यासी बटे चार का मतलब चार दूनी आठ, बचेगा सौ, टू पॉइंट टू पाँच, ट्वेंटी पॉइंट टू पाँच, ठीक है, डी आंसर। बताओ कोई समस्या किसी को? आगे देखो, how many countries industrial growth is more than the average industrial growth. Average industrial growth से ज़्यादा ग्रोथ किस किस की कंट्री की है, तो एवरेज निकालना पड़ेगा। कैसे निकालेंगे? ये कितना है, पचास है, ये है बीस, ये पचास, अच्छा ये तीस है ना, सॉरी, ये चालीस और ये साठ। एवरेज ग्रोथ निकालोगे कैसे हो गया? आप बोलो सर सबको जोड़ के पाँच से डिवाइड करना, सबको जोड़ना जरा, साठ चालीस सौ, तीस बीस पचास और पचास सौ, मतलब दो सौ बटे पाँच, पाँच चौक को बीस क्या आ गया चालीस। चालीस से ज़्यादा ग्रोथ किस किस की है? चालीस से ज़्यादा ग्रोथ वाला कोई ऑप्शन दिख रहा है? आप बोलो सर दो दिख रहा है, दो आंसर हो गया, ठीक है, बिल्कुल ठीक है। आगे देखो, if the area of a circle is 616 centimetre square, a chord X Y is 10 centimetre, then find the perpendicular distance from the centre of the circle to the chord X Y. एक वृत्त का क्षेत्रफल दिया है अपन को, ये जी वाई एक्स वाई दिए 10 सेंटीमीटर की, जी वाई एक्स वाई कितनी दी है, 10 सेंटीमीटर की दी है, ठीक है। अपन को सेंटर से परपेंडिकुलर डिस्टेंस बताना है। आप बोलो सर बिल्कुल ठीक है, बताएंगे, कोई दिक्कत नहीं है। रेडियस चाहिए दस है, ये हो जाएगी पाँच, ये डिस्टेंस निकालना है, कैसे निकालेंगे? आप बोलो सर पाइथागोरस से निकाल लेंगे, लेकिन उसके लिए सबसे पहले चाहिए रेडियस। रेडियस निकालने का तरीका क्या है? अरे एरिया दे रखा है पाई आर स्क्वायर, जो कि क्या होगा छः सौ सोलह, पाई का मतलब बाईस बटे सात, ग्यारह से कट जाएगा, ग्यारह दूनी बाईस, ग्यारह चौको चवालीस, ग्यारह पंजे पचपन, सॉरी है ना, और ग्यारह छक्के छियासठ, अट्ठाईस। अट्ठाईस का मतलब क्या हो जाएगा? आप बोलो सर अट्ठाईस का मतलब होता है सात चौको अट्ठाईस, तो ये हो जाएगा सात स्क्वायर इंटू चार का मतलब दो स्क्वायर, तो आर की वैल्यू हो जाएगी सात दूनी चौदह, रेडियस आ गया चौदह। पाइथागोरस थ्योरम लगा लो, ये निकालना है अपन को, एक्स, एक्स नहीं क्वेश्चन मार्क मान लो, तो क्वेश्चन मार्क की वैल्यू क्या आ जाएगी, under root of R square मतलब चौदह का स्क्वायर वन नाइन्टी सिक्स माइनस पाँच का स्क्वायर पच्चीस, पच्चीस माइनस करेंगे वन नाइन्टी सिक्स में से कितना बचेगा एक, और नौ में से दो माइनस करेंगे सात, one seventy one, under root one seventy one centimetre answer.
कोई समस्या इसमें किसी को नहीं है। आगे देखो क्या दिया, find the value of sine square twenty five दिख रहा है, साइन स्क्वायर पैंसठ दिख रहा है। अब बोलो सर साइन स्क्वायर ट्वेंटी फाइव और साइन स्क्वायर पैंसठ, ना साइन में पच्चीस की वैल्यू पता है अपन को, ना पैंसठ की वैल्यू पता है। लेकिन साइन स्क्वायर देखते ही अपन को एक आइडेंटिटी याद आती है कि अगर sine square theta plus cos square theta होता ना तो अपन बिना देखे इसका आंसर बंद कर देते। क्या इसको sine square theta plus cos square theta बनाया जा सकता है? थोड़ा सा लगाओ दिमाग, क्या इसको sine square theta plus cos square theta बनाया जा सकता है? आप बोलो सर बिल्कुल बनाया जा सकता है। पैंसठ प्लस पच्चीस का सम देखो कितना हो रहा है, नाइन्टी। पैंसठ प्लस पच्चीस का सम है नाइन्टी, और अपन को पता है साइन नाइन्टी माइनस थीटा क्या होता है, साइन नाइन्टी माइनस थीटा होता है कॉस थीटा। नाइन्टी माइनस अगर सिक्सटी फाइव कर दिया जाए या नाइन्टी माइनस ट्वेंटी फाइव कर दिया जाए, पैंसठ को लिख दिया अपन ने नाइन्टी माइनस ट्वेंटी फाइव, कोई दिक्कत कोई दिक्कत नहीं है। तो ये क्या हो जाएगा कॉस पच्चीस, मतलब ये क्या है अपने पास, ये है साइन स्क्वायर पच्चीस प्लस कॉस स्क्वायर पच्चीस, जो कि क्या होगा, वन होगा आंसर। आगे देखो क्या बोल रहा है, select the correct statement, correct statement बताना है। नीचे दिए गए दंड आरेख में संबंध में सही कथन चेंज कीजिए। तीन राज्य ए, बी और सी द्वारा चावल का उत्पादन लाख टनों में है। चावल का उत्पादन दिया है। पहला स्टेटमेंट क्या बोल रहा है, rice production by A in 2016 is less than the rice production by C in 2020। Rice का प्रोडक्शन बाय ए, ए कौन सा है, ये ब्लू वाला, इन 2016, 2016 में ए के द्वारा प्रोडक्शन क्या है, less than the rice production by C in 2020, 2020। क्या ये लेस है? ए में select the correct statement, C के द्वारा, सी के द्वारा ये क्या इससे कम है? आप बोलो सर बिल्कुल कम नहीं है। अगर देखा जाए तो ये देखो लाइन ये जा रही, ये तो ज़्यादा है। यहाँ लेस की जगह अगर मोर होता ना तो ये आंसर टुक कर देते अपन, लेकिन ये लेस दिया मतलब ये गलत स्टेटमेंट है। अपन को टिक क्या करना है, सही वाला, तो ये तो गलत है। आगे देखो क्या बोल रहा है, B produce more rice than A and C in 2018। B ने 2018 की बात हो रही है, 2018 में बी ने, बी कौन सा, ये वाला, क्या ए और सी से ज़्यादा प्रोड्यूस किया? आप बोलो सर बिल्कुल नहीं किए, ये भी झूठ बोल रहा है, साफ साफ गलत बात है, बिल्कुल सफ़ेद झूठ बोल रहा है। आगे देखो The highest production of rice was in 2017। क्या 2017 में हाईएस्ट प्रोडक्शन था? आप बोलो सर यहाँ हो रहा है, लेकिन देखो आगे भी कई बार हुआ है, मतलब ये हाईएस्ट प्रोडक्शन तो बिल्कुल नहीं है, तो ये भी गलत है। अगला देखो, rice production by B in 2017 is equal to the rice production by A in 2020। 2017 में बी के द्वारा और 2020 में ए के द्वारा क्या बराबर है? आप बोलो सर बिल्कुल सीधी लाइन में दिख रहा है, बिल्कुल बराबर है, मतलब ये स्टेटमेंट सही हो गया और यही अपना आंसर हो गया। बताओ इसमें कोई दिक्कत किसी को आया समझ में? आगे देखो क्या बोल रहा है, यदि 280 का एक्स परसेंट 240 का 15, ये तो परसेंटेज का क्वेश्चन है, एक्स परसेंट का मतलब बटे सौ और 280 बराबर है 15 परसेंट का मतलब बटे सौ और 240 प्लस 20 परसेंट का मतलब 20 बटे सौ और 310। ठीक है, ये परसेंटेज को मैंने फ्रैक्शन में कन्वर्ट नहीं किया क्योंकि इतना दिमाग लगाना ही नहीं है इस टाइप के क्वेश्चन में, इसको डायरेक्ट काटते जाओ, ये जीरो से ये जीरो कट रहा है, ये भी जीरो कट गई। ठीक है, पाँच तीय पंद्रह, पाँच दूनी दस, दो से ये कट जाएगा बारह बार में, दिमाग लगाने की जरूरत नहीं, डायरेक्ट सॉल्व करो। ये हो जाएगा बारह तीय छत्तीस, इकतीस दूनी बासठ, छत्तीस प्लस बासठ क्या जाएगा, छः दो आठ, छः तीन नौ, नाइन्टी एट। एक्स की वैल्यू क्या आ गई, अट्ठाईस इंटू दस, सात चौको अट्ठाईस, सात एकम सात, सात चौको अट्ठाईस, चार से ये कट जाएगा, दो सत्ते चौदह, दो पंजे दस, एक्स की वैल्यू क्या आ गई, थर्टी फाइव। ठीक है, इस टाइप के क्वेश्चन में दिमाग लगाने नहीं है, जो दिया है सॉल्व करते जाओ डायरेक्ट, बिल्कुल दिमाग खर्च करने की जरूरत नहीं। ठीक है, बिल्कुल ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। आगे देखते हैं, X square plus one upon x square दिया seven, x square minus one upon x square चाहिए। X square minus one upon x square का मतलब क्या होता है, x plus one upon x, x minus one upon x. एक तरीका तो ये आप ये दोनों निकालो, उनका मल्टीप्लाई करो, फिर आंसर निकालो। दूसरा तरीका एक ये है कि आप यहाँ से यहाँ डायरेक्ट जा सकते हो। अगर आपको एक फॉर्मूला याद है, ए प्लस बी का अपन को क्या चाहिए, माइनस वाला, माइनस बी का होल स्क्वायर बराबर क्या होता है, ए प्लस बी का होल स्क्वायर, जो चाहिए उसका साइन आता है फोर ए बी, और यहाँ पे ए बी क्या बनेगा, ए बी बनेगा एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर, जो आपस में कट जाएंगे। तो ये अपन का सिंपल सा फॉर्मूला है, इसका अगर अंडर रूट कर देंगे तो ये निकाल सकते हैं। मतलब अगर यहाँ पे x square minus one upon x square में लिख दूँ तो भी कोई दिक्कत, आप बोलो सर कोई दिक्कत नहीं है, ये फॉर्मूला भी पढ़ रखा है हमने, तो डायरेक्ट निकल जाएगा ये आंसर। निकल जाएगा कि नहीं निकल जाएगा? बिल्कुल निकल जाएगा। ये दे रखा है, ये पूछा है, ऐसे भी निकाल सकते हैं। X plus one upon x, x minus one upon x निकालना भी टफ काम नहीं है, लेकिन ये ज़्यादा आसान पड़ेगा क्योंकि ये दे रखा है सात का स्क्वायर उनचास, उनचास में से चार माइनस करेंगे कितना बचेगा? पैंतालीस, अंडर रूट पैंतालीस आंसर आ गया। नेगेटिव आने का कोई स्कोप ही नहीं है। पैंतालीस का मतलब नौ पंजे पैंतालीस, नौ मतलब तीन बाहर आ जाएगा, तीन रूट पाँच आंसर हो गया। ठीक है, इससे अपन डायरेक्ट वन स्टेप में कर सकते हैं, ये भी लिखने की ज़रूरत थोड़ी है। आप डायरेक्ट मन में कर सकते थे कि इसका स्क्वायर उनचास, उनचास में से चार माइनस करेंगे पैंतालीस, पैंतालीस का मतलब तीन रूट पाँच, पैंतालीस का अंडर रूट लेंगे तीन रूट पाँच। ठीक है, अच्छा किसी को यहाँ से करना हो तो कैसे करेगा? आप बोलोगे सर देखो x square plus one upon x square दे रखा है, x plus one upon x अगर अपन को निकालना है तो कैसे आएगा, कैसे आएगा? इसके स्क्वायर में से देखो फॉर्मूला क्या होता है, x plus one upon x का होल स्क्वायर बराबर होता है x square plus one upon x square plus two. ये अपन को निकालना है तो इसमें दो जोड़ के अंडर रूट ले लो, दो जोड़ के अंडर रूट लोगे मतलब सात और दो नौ, नौ का अंडर रूट तीन, ये तीन आ जाएगा। माइनस वाला निकालना है तो माइनस टू कर दो, दो घटा के अंडर रूट ले लो, दो घटाएंगे सात में से दो घटाएंगे पाँच, अंडर रूट तीन रूट पाँच। ये भी कोई कठिन काम थोड़ी है। देखना आपको ये है कि आपको जाना किस तरीके से, दोनों तरीके से मैंने बता दिया कि यहाँ से भी जा सकते हो और आप यहाँ से भी जा सकते हो। ठीक है, बताओ इसमें कोई समस्या किसी को नहीं है। आगे देखते हैं, दो सक्सेसिव डिस्काउंट है पंद्रह परसेंट ऑफ ईच। अच्छा क्वेश्चन बोला एक शॉपकीपर ने डिस्काउंट स्कीम ऑफर की, अपन को बताना है under which scheme will the selling price maximum. Selling price maximum किस केस में होगा, सबसे पहले तो ये सोचो आप, सेलिंग प्राइस मैक्सिमम कब होता है? सेलिंग प्राइस मैक्सिमम जब होता है जब डिस्काउंट कम दिया हो। जैसे मान लो सौ रुपये की कोई चीज़ है, अगर मैं इस पर दस रुपये का चीज़ दे डिस्काउंट देता हूँ तो नब्बे में बेची जाएगी, और अगर इस पर मैं बीस रुपये का डिस्काउंट देता हूँ तो कितने में बेची जाएगी, अस्सी रुपये में। तो सेलिंग प्राइस हाई किस किस में है, जिसमें डिस्काउंट कम है। मतलब अपन को ये चार केस में से बताना है कि डिस्काउंट सबसे कम किस किस में होगा। अब इस क्वेश्चन को आप डायरेक्ट देख के बता सकते थे कि इसका आंसर ये आएगा, अगर आपको बेसिक पता है तो। बेसिक मैं बताता हूँ क्या है। देखो सक्सेसिव का फॉर्मूला लगाना पड़ेगा इन तीन केस में। फॉर्मूला क्या बोलता है आप बोलो सर, फॉर्मूला बोलता है माइनस पंद्रह माइनस पंद्रह पहले वाले के लिए लगाएंगे, प्लस पंद्रह का स्क्वायर दो सौ पच्चीस बटे सौ मतलब टू पॉइंट टू फाइव। सॉल्व नहीं करना पूरा, पूरा सॉल्व तो करना ही नहीं है। दूसरे में सक्सेसिव का फॉर्मूला लगाओ, क्या आएगा माइनस पच्चीस, माइनस क्यों ले रहा है क्योंकि डिस्काउंट है, माइनस पच्चीस प्लस पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस बटे सौ वन पॉइंट टू फाइव। तीसरा फॉर्मूला क्या है, तीसरा है टू सक्सेसिव डिस्काउंट दस दस बीस और दस, मतलब माइनस बीस माइनस दस बीस धाम के दो सौ, दो सौ बटे सौ प्लस दो। और चौथा क्या है, चौथा है तीस। ठीक है, अब अपन को बताना है सबसे कम डिस्काउंट किस में मिलेगा। ये माइनस तीस, देखो यहाँ भी माइनस तीस बन रहा है, यहाँ भी माइनस तीस बन रहा है, यहाँ भी माइनस तीस बन रहा है, तीनों जगह क्या बन रहा है माइनस तीस, तीनों जगह नहीं चारों जगह। यहाँ प्लस जीरो कर लो, कोई दिक्कत है? आप बोलो सर कोई दिक्कत नहीं है, माइनस तीस में प्लस जीरो कर ले तो ये भी माइनस तीस। अब अपन को बताना है डिस्काउंट सबसे कम कहाँ बन रहा है, ये पॉइंट क्लियर है, क्या बताना है, डिस्काउंट सबसे कम कहाँ बन रहा है वो बताना है। डिस्काउंट सबसे कम कहाँ बनेगा, आप बोलोगे सर जिसमें कम से कम डिस्काउंट मिलेगा। कम से कम डिस्काउंट कैसे मिलेगा, माइनस तीस तो सब में है, माइनस वाली संख्या में कुछ प्लस किया जा रहा है, कुछ प्लस किया जा रहा है, जैसे इसमें टू पॉइंट टू प्लस किया जा रहा है, one point two five plus किया जा रहा है, टू पॉइंट टू फाइव प्लस किया जा रहा है। तो इस संख्या की वैल्यू क्या होगी, आप बोलोगे सर इस संख्या की वैल्यू दो फेवर में देखना है। एक तो माइनस में क्या होता है, अगर माइनस वाली संख्या में अपन कुछ जोड़ते हैं, जैसे माइनस तीस में अगर आप प्लस दो करोगे तो संख्या क्या आएगी अट्ठाईस, लेकिन माइनस की, तो अपन क्या बोलेंगे संख्या कम हो गई, मतलब अट्ठाईस परसेंट का डिस्काउंट मिल रहा है। माइनस तीस में दो जोड़ा अट्ठाईस हो गया, मतलब ये संख्या जितनी बड़ी होगी उतना कम अपना आंसर आएगा। जीरो बड़ा है क्या, आप बोलो सर नहीं जीरो नहीं बड़ा, दो भी नहीं बड़ा, वन पॉइंट टू फाइव भी नहीं बड़ा, सबसे बड़ा क्या है टू पॉइंट टू फाइव, सबसे बड़ा क्या है टू पॉइंट टू फाइव। ये अपन डायरेक्ट देखते इसी ऑप्शन से बता सकते थे, क्योंकि आपको पता है पंद्रह का स्क्वायर दो सौ पच्चीस बटे सौ आएगा, इसमें बीस और पच्चीस एक बीस पंजे एक सौ पच्चीस वन पॉइंट टू फाइव आएगा, इसमें टू आएगा, और टू पॉइंट फाइव टू फाइव सबसे बड़ा होता है, मतलब ये आंसर। तो आंसर कौन सा होगा, स्कीम वन वाला। ठीक है, अभी भी समझ में नहीं आ रहा तो पूरा सॉल्व कर लो, इसको जोड़ो कितना आ रहा है, आप बोलो सर देखो पंद्रह और पंद्रह तीस, तीस में से दो पॉइंट दो पाँच घटाएंगे कितना बचेगा, तीस में से दो घटाएंगे अट्ठाईस, एक और घटाएंगे सत्ताईस पॉइंट सात पाँच, इसमें एक पॉइंट दो पाँच घटाएंगे कितना बच जाएगा अट्ठाईस पॉइंट दो पाँच।
अट्ठाईस पॉइंट सात पाँच। इसमें से दो घटाएंगे ये अट्ठाईस बचेगा और ये कितना है तीस है। सब माइनस में, माइनस सिर्फ ये डिनोट कर रहा है कि डिस्काउंट है, ठीक है। इससे ये समझने की कोशिश मत करना कि जो संख्या माइनस में सबसे कम होगी वो बड़ी होगी, नहीं, ये सिर्फ माइनस ये डिनोट कर रहा है कि ये डिस्काउंट है, ठीक है। डिस्काउंट कितना मिल रहा है, इसमें मिल रहा है सत्ताईस पॉइंट सात पाँच परसेंट, इसमें अट्ठाईस पॉइंट सात पाँच परसेंट, इसमें अट्ठाईस और इसमें तीस। सबसे कम डिस्काउंट किस किस में मिल रहा है? आप बोलो सर इसमें मिल रहा है, अब तो साफ साफ दिख रहा है, अब तो बता दो मेरे भाई। सबसे कम डिस्काउंट इसमें, और सबसे कम डिस्काउंट जिसके इसमें उसके इसमें सबसे ज़्यादा सेलिंग प्राइस, सबसे ज़्यादा सेलिंग प्राइस किसके इसमें होगा, स्कीम वन में होगा। आगे देखो, दो त्रिभुज का क्षेत्रफल दिया पाँच रेशो तीन, उनकी ऊंचाइयों का अनुपात ये, आधारों का अनुपात बताना है। The area of two triangle is five ratio three and their height is five ratio seven, find the ratio of their basis. त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होता है? आप बोलो सर त्रिभुज का क्षेत्रफल होता है हाफ बेस इंटू हाइट। क्या होता है? एरिया होता है। हाफ तो कोई मतलब नहीं है, कांस्टेंट है, बेस और हाइट पे खेलना है। अब अपन को चाहिए क्या? आप बोलो सर बेस चाहिए, हाइट से डिवाइड कर दो। बेस का रेशो निकालना कैसे आ जाएगा? आप बोलो सर बेस का रेशो अगर निकालना ही है तो A one H one ratio A two H two कर दो। कितना एरिया? पाँच रेशो तीन, हाइट क्या है? पाँच रेशो सात, पाँच से पाँच कट जाएगा, सात रेशो तीन क्या आ गया? बेस का रेशो आ गया आंसर। बताओ इसमें कोई समस्या नहीं है, होनी भी नहीं चाहिए इस टाइप के क्वेश्चन में। आगे देखो, यदि दो संख्याओं का लघुत्तम समावर्तक और महत्तम समावर्तक क्या होता है? क्या आपको पता है product of two number, product of two number क्या होता है? उनके एलसीएम और एचसीएम के प्रोडक्ट के बराबर होता है। कितने लोगों को ये बात पता थी? एलसीएम कितना है? बारह है, एचसीएफ है दो, बारह दूनी चौबीस, ये आ गया उनका प्रोडक्ट। अपन से मध्य अनुपाती पूछा, मध्य अनुपाती क्या हो जाएगा? अंडर रूट चौबीस, अंडर रूट ए बी चौबीस, चौबीस का अंडर रूट करेंगे क्या आ जाएगा? चार छिंग चौबीस, मतलब चार तो बाहर निकल आएगा, दो के दो रूट छः आंसर आ गया। ठीक है, जिसको ये चीज़ पता थी वो उसने आंसर तक पहुंच गया, लेकिन जिसको ये चीज़ नहीं पता वो क्या करेगा? वो याद करेगा भैया।
कि प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर क्या होता है, उनके एलसीएम और एचसीएफ के बराबर होता है। कोई एग्जाम्पल देके समझाऊंगा, एग्जाम्पल समझा देते हैं। जैसे तीन और पाँच है, इनका एलसीएम और एचसीएफ निकालना जरा, आप बोलो सर तीन और पाँच का एलसीएम हो जाएगा पंद्रह, एचसीएफ होगा वन, पंद्रह इंटू वन इन दोनों के प्रोडक्ट के बराबर आ रहा है क्या? बिल्कुल आ रहा है, तीन पाँच पंद्रह, पाँच और पंद्रह का देख लो एलसीएम क्या हो जाएगा, आप बोलो सर पाँच पंद्रह, पाँच इसके फैक्टराइजेशन करेंगे पाँच इंटू एक आएगा, इसका करेंगे पाँच इंटू तीन, पाँच एक कॉमन ले लिया, पाँच तीन पंद्रह ये आ गया। एचसीएफ क्या हो जाएगा, एचसीएफ हो जाएगा पाँच, पंद्रह पंजे पचहत्तर, क्या पंद्रह पंजे पचहत्तर बन रहा है, बिल्कुल बन रहा है। ठीक है, दो एग्जाम्पल भी समझा दिए मैंने छोटे छोटे। चलो तो इसी के साथ आज के लिए इतना ही, बाकी करेंगे कल। बाय।